आज के वीडियो बहुत खास है। आज हम आपको बता रहे हैं ग्रहों के दुष्ट प्रभाव को कैसे दूर करें। इसके उपाय बता रहे हैं, एक मंत्र बता रहे हैं और विधि भी बता रहे हैं। इस मंत्र के प्रयोग से आपके ग्रहों के कुप्रभाव दूर हो जाएंगे और आपको ज़िंदगी में सफलता मिल जाएगी। आप ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पा रहे हैं तो काम कर पाएंगे आसानी से, क्योंकि ग्रह बाधा बहुत बड़ी बाधा होती है और समस्त बाधा के नाश के लिए मंत्र प्रेस्क्राइब किए जाते हैं। तो दरिद्रता के नाश के लिए या ग्रहों के कुप्रभाव को दूर करने के लिए आज खास जानकारी दे रही हूँ। इस मंत्र को जपने से ही आपको लाभ हो जाएगा और ये मंत्र इतना प्रभावशाली है, इसको कोई भी कर सकता है। तो आपको ये जानकारी देने का प्रयास कर रही हूँ। मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर और वास्तु कंसल्टेंट dr uma Shree, आपके रियल हितैषी। आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं जो आपके बहुत काम आ सकता है। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में ओम नमः शिवाय और जय माता दी अवश्य प्रेषित करें। आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहले तो आप मंत्र सुन लीजिए। ये मंत्र बहुत पावरफुल मंत्र है। इस मंत्र को इस प्रकार जपा जाता है। शब्द सुन लीजिए। ओम नमो भगवते भास्कराय अस्माक सर्वग्रहाणां पीड़ा नाशनम कुरु कुरु स्वाहा। दोबारा सुन लीजिए। ओम नमो भगवते भास्कराय अस्माकं सर्वग्रहाणां पीड़ा नाशनम कुरु कुरु स्वाहा। इसकी विधि भी जान लीजिए। आपको लेना है आक, धतूरा, अपामार्ग, दूर्वा और बरगद की जड़। इन सबको आपको प्राप्त कर लेना है। और शमी यानी खेजड़े के पत्ते, आम के पत्ते, गूलर के पत्ते भी आपको लेने हैं। इन सबको एक मिट्टी के पात्र में रख देना है। दूध, घी, चावल, हिना, गेहूं, तिल, गौ, गौमूत्र मतलब गोमूत्र, सरसों, चंदन, शहद, छाछ। क्षमा कीजिए, हमने गौमूत्र की जगह गौ बोल दिया था, इसके लिए बेहद अफसोस है और क्षमा चाहते हैं। आपको गौमूत्र काम में लेना है। तो फिर फिर से बोल देते हैं। दूध, घी, चावल, हिना, गेहूं, तिल, गौमूत्र, सरसों, चंदन, शहद, छाछ उसी पात्र में डालनी है, मतलब मिट्टी के पात्र में आपको डालना है। और एकत्रित करके शनिवार को सायंकाल के समय पीपल के वृक्ष की जड़ में गड्ढा खोदकर गाड़ देना है। और फिर उसी वृक्ष के नीचे या किसी देव स्थान में जाकर इस मंत्र का जाप करना है। इससे बुरे ग्रहों के कुप्रभाव नष्ट हो जाते हैं और निर्धनता और दुर्भाग्य से छुटकारा मिल जाता है। ये इतना पावरफुल मंत्र है। तो इस मंत्र को आप जपिए, जैसे हमने विधि बताई है उस विधि से आप जपेंगे तो आपको गरीबी से मुक्ति मिलेगी, दुर्भाग्य से छुटकारा मिलेगा और आपके जीवन में कोई बाधा नहीं रहेगी। मंत्र एक बार पुनः सुन लीजिए। ओम नमो भगवते भास्कराय अस्माकं सर्वग्रहणम पीड़ा नाशनम कुरु कुरु स्वाहा। विधि भी एक बार पुनः सुन लीजिए। आक, धतूरा, अपामार्ग, दूर्वा, बरगद, इन सब की जड़ें आपको प्राप्त कर लेनी है। शमी के पत्ते, आम के पत्ते, गूलर के पत्ते लेने हैं। इन सबको मिट्टी के पात्र में रखकर दूध, घी, चावल, हिना, गेहूं, तिल, गौमूत्र, सरसों, चंदन, शहद, छाछ उसी पात्र में यानी मिट्टी के पात्र में एकत्रित करके शनिवार को सायंकाल के समय पीपल के वृक्ष की जड़ में खड्डा खोदकर गाड़ना है और उसी वृक्ष के नीचे या देव स्थान में जाकर आपको इस मंत्र के दस हज़ार जाप करने हैं। कम संख्या में करने से भी आपको लाभ हो सकता है, ये आपकी किस्मत है। लेकिन दुर्भाग्य अगर छुटकारा नहीं दे रहा है, दुर्भाग्य से आपको छुटकारा नहीं मिल रहा है, ग्रहों के कुप्रभाव आपको प्रगति नहीं देने दे रहे हैं, प्रगति नहीं करने दे रहे हैं, तो इसको दस हज़ार की संख्या में जाप करके आपको अच्छा लाभ मिलेगा। तो दस हज़ार की संख्या में जाप कीजिए। टाइम टू टाइम एक हज़ार, दो हज़ार ऐसे भी जाप कर सकते हैं, संख्या कम करके समय अनुसार अनुसार आपको जाप करना है, इससे आपको ज़बरदस्त राहत मिलेगी। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके अवश्य बताना। हम हैं एस्ट्रोलॉजर dr uma Shree, इसी तरह की वीडियो लाते हैं जो आपको फ़ायदा पहुंचाती हैं। अगर आज की जानकारी पसंद आई तो लाइक करना मत भूलिएगा, आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। तो आज का वीडियो समाप्त करते हैं। सुखी रहिए, संपन्न रहिए। Thank you so much.